हाई फ्रेंड्स डॉक्टर जयमेता हीर फ्रम मुंबई हमारे आज के वीडियो में हम एंडोमेटरियोसिस और सीए 125 इन दोनों चीजों का एक दूसरे के साथ में संबंध क्या है यह जानने की कोशिश करेंगे तो मैं पहले आपको नॉर्मल यूट्रस ड्र गता हो नॉर्मल फेलों द्रॉट्राव गता है आँ नौर्मल ओवरी ड्रॉप करता हूं एंडोमेट्रियॉसिस में यही जो यूट्रस रहता है यूट्रस साइज में थोड़ा सा बड़ा हो जाता है अडिनोमयवस के वज़े से ओवरी यूट्रस के पिछे जाकर ऐसे चिपक जाती है यह पूरी यहां पर पिछे चिपक हुआ रहता है रेक्टम में पाउच ऑफ डगलस में सब जगह पे जब कभी भी एंडोमेट्रियोसिस के यह जो स्पॉट्स है ना जो सब जगह स्प्रेड हो गए उनका पेरिटोनियम पे मतलब बॉड़ी की लाइनिंग पे स्प्रेड होने का ज्यादा बढ़ जाता है तब सी एवन ट्वेंटिफाई की वैल्यू बॉड़ी में इंक्रीज हो जाती है एंडोमेट्रियोसिस में ओफन लोग गूगल करते हैं और देखते है के सी एवन ट्वेंटिफाई का मतलब है कैंसर ध्यान रखे गाइस कैंसर के अलावा एंडोमेट्रियोसिस इंफेक्शन टीबी यह तीनों चीजों में फीमेल्स में सी एवन ट्वेंटिफाई की वैल्यू बढ़ सकती है यह आपको बहुत अच्छी तरह से ध्यान में रखन है कि अगर मानके चलिए सी एवन ट्वेंटिफाई को हम कंसिडर करते हैं तो उसका जो नॉर्मल वैल्यू रहता है वो रहता है 35 से कम less than 35 एंडोमेट्रियोसिस में आपको यह वैल्यू से लेके 1000 तक किदर तक भी देखने को मिल सकती है अगर पेरिटोनियल एंडोमेट्रिय बहुत ज्यादा है तो यह वैल्यू बढ़ते रहती है इसलिए अगर मानके चलिए आप एंडोमेट्रियोसिस के पेशंट है और आपका सीए 125 का वैल्यू आया 200 तो इसका मतनब यह नहीं कि आपको कैंसर है आपको इस चीज को लेके आपके डॉक्टर के पास जाना है आपक जो Google पर advertisement देते है जिसके नीचे वो AD करके आता है उसको expert नहीं बोलते वो advertisement करने वाले doctors है आप आपके doctors आपके family doctors आपके friends relatives में से किसी को पूछे के endometriosis के expert कौन है उनको जाके दिखाईए सबसे best surgery endometriosis की अगर surgery का जरूरत है तो experts के हाथ में होती है जिससे आपका recurrence rate कम ह हो सके है all right इसके ओपर अगर endometriosis और CA 125 को लेके कोई questions है तो आप हमारे comments में डाल सकते है मैं या मेरी कोई team members आपको answer देंगे thank you so much Friends we are available for consulting in Bombay, Indore, Ahmedabad and Bangalore Bombay is our primary location all appointment numbers are mentioned in the description if anyone is genuinely interested they may contact the hospitals for the same of the food you